नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे लिब्रेक्स टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए टैबलेट यूज़ की जाती है, उसके Side effects वगैरह क्या होते हैं, उसके Dose वगैरह क्या है, उसके Price वगैरह क्या है, किस तरह से आप उसको सही उपयोग कर सकते हैं, फिर उसके वार्निंग्स वगैरह क्या है, कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या रहेंगी और कैसे हम उसका सेफ यूज़ कर सकते हैं, उसकी Price वगैरह क्या है। तो डिटेल में सीखेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे लिब्रेक्स टैबलेट के बारे में। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में, दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं लिब्रेक्स टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जो स्पेशली IBS के जो सिम्टम्स होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए Use की जाती है। IBS मतलब कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। और ये जो मेडिकेशन है वो दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। पहली दवाई हम देखें तो वो है Chlordiazepoxide है कि जो 5 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है, और जो दूसरे मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं Clidinium की जो 2.5 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं उसका मैन्युफैक्चर की, तो उसका मैन्युफैक्चर है एबर्ट फार्मास्यूटिकल्स। तो यहाँ पे आप उसकी डिटेल देख सकते हैं कंपनी की। तो एबर्ट हेल्थ केयर के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एक अमेरिकन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है और इंडिया में उसका जो हम हेडक्वार्टर्स की बात करें तो वो मुंबई के अंदर है। आगे जानते हैं उसके कंटेंट के बारे में और टैबलेट के टाइप के बारे में। तो यहाँ पे आप उसका लेबल अच्छे से स्टडी करो तो पता चलेगा कि यहाँ पे खासकर लिखा है कि लिब्रेक्स जो उसका ब्रांड नेम हो गया कि जो एबर्ट ने दिया है। सॉल्ट कंटेंट दो हो गए, एक है Chlordiazepoxide है कि जो 5 मिलीग्राम है, और टैबलेट का टाइप आप देखोगे तो पता चलेगा कि यह शुगर कोटेड टैबलेट है। Clidinium जो उसका ब्रोमाइड फॉर्म में है कि जो उसका सॉल्ट कंटेंट है। कलर की हम बात करें तो येलो ऑक्साइड ऑफ आयरन और साथ में alizarin cyanide green F colour जो उसके अंदर ऐड किया गया है। फिर स्टोरेज कंडीशन की हम बात करें तो आपको 30 डिग्री या फिर उसके कम टेम्परेचर पे ये टैबलेट को स्टोर करनी होती है और लाइट से उसको अच्छे से प्रोटेक्ट करनी होती है और बच्चों से ये मेडिकेशन जो है वो खासकर दूर रखनी होती है। तो अब समझिए उसके जो सॉल्ट कंटेंट है उसके बारे में मैं आपको समझा दूं कि जो पहला एक सॉल्ट कंटेंट है वो है Chlordiazepoxide करके जो है कि जो 5 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है। तो एक बेंजोडाइजेपिन क्लास की ये मेडिकेशन है कि जिसके पास सेडाटिव एंड हिप्नोटिक इफेक्ट है, कि जिसके कारण ये मेडिकेशन जो है वो एंजाइटी के जो सिम्टम्स होते हैं, स्ट्रेस वगैरह जो होता है, या फिर जो हम इंसोम्निया यानी कि गहरी नींद नहीं आती, रात को लेट तक आप जागते हैं, आपकी नींद पूरी नहीं होती, तो वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए Use की जाती है। तो ये जो सिम्टम्स है वो एक बेसिक सिम्टम्स होते हैं IBS के अंदर कि जो IBS के पेशेंट्स होते हैं उनको ये प्रॉब्लम खास रहते हैं कि उनको एंजाइटी जैसा फील होता है, स्ट्रेस फील करते हैं और रात को अच्छे से नींद नहीं आती।
फिर जो हमारी दूसरी मेडिकेशन है कि जिसका नाम है Clidinium ब्रोमाइड, तो वो एक मस्कारेनिक एंटागोनिस्ट ड्रग है कि जो एक एंटीकोलिनर्जिक ड्रग जिसको हम कहते हैं। और ये मेडिकेशंस क्या करती है कि जो आपके पेट में क्रैम्प्स वगैरह आते हैं, एब्डोमिनल क्रैम्प्स कहते हैं या फिर एब्डोमिनल पेन कहते हैं, स्टमक में जो पेन कहते हैं, तो उसको ठीक करता है और साथों साथ जो है वो स्टमक एसिड है उसको कम करके ये सिम्टम्स को जो है वो कम करता है। तो जब ये मेडिकेशन कॉम्बिनेशन में Use होती है तो वो IBS के जो सिम्टम्स होते हैं उसको कंट्रोल करने में जो है वो मदद करती है कि जो IBS का पेशेंट होता है उसके जो अलग अलग सिम्टम्स होते हैं कि जिसको हम संवेदनशील आंत की बीमारी कहते हैं या फिर हम उसको संग्रहणी भी कहते हैं, कि जिसके अंदर डायरिया होते हैं कुछ लोगों को या फिर कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन फील होता है, एब्डोमिनल पेन होता रहता है, स्ट्रेस एंजाइटी वगैरह पेशेंट फील करता है। और उसके अलावा बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि खाने के बाद जो है वो पेट में दर्द शुरू होने लगता है। तो ये सिम्टम्स को ठीक करने के लिए भी लिब्रेक्स टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। फिर कई बार ये होता है कि बार बार लेटरिन करने जाना पड़ता है पेशेंट को, तो वो प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने में ये मेडिकेशन आपको मदद करती है। फिर कॉन्स्टिपेशन होता है IBS के अंदर, फिर पेशेंट जो है वो स्ट्रेस फील करता है, एंजाइटी वगैरह फील करता है, तो उसको भी कंट्रोल करने में लिब्रेक्स टैबलेट जो है वो आपको मदद करती है। उसके अलावा जो पुअर स्लीप या फिर इंसोम्निया, मतलब कि नींद ही अच्छे से पूरी नहीं होती या फिर गहरी नींद आपको नहीं आती, तो वो प्रॉब्लम को ठीक करने में लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो Use की जा सकती है। तो मेनली कंक्लूजन ये यहाँ पे हम ये निकाल सकते हैं कि जो इमोशनल डिस्ट्रेस की जो कंडीशन होती है कि पेशेंट इमोशनली जो है वो स्ट्रेस में रहता है खासकर, और जो स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम के कारण उसको ये प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है कि जो सिम्टम्स रहते हैं IBS के अंदर या फिर जो एक्यूट एंटेरोकोलाइटिस की जो हम कंडीशन कहते हैं कि ऐसे मेडिकल कंडीशंस की जिसके अंदर जो आपके कॉलोन्स होते हैं, कि कॉलोन्स में स्पेशली आप देख लो कि जो हमारा लार्ज इंटेस्टाइन की जिसको हम कॉलोन कहते हैं, या फिर जो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है रेक्टम का एरिया है, या फिर सिग्मोइड कॉलोन का एरिया है, तो वहाँ पे जो है वो सूजन देखने को मिलती है और सूजन के कारण पेशेंट को जो है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस रहते हैं, पेन वगैरह वहाँ पे होता है, उसके कारण वो एंजाइटी भी फील करता है, स्ट्रेस वगैरह फील करता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए ये मेडिकेशन Use की जा सकती है। ऐसे ही जो पेप्टिक अल्सर के कुछ सिम्टम्स होते हैं उसको भी कंट्रोल करने के लिए मेडिकल सुपरविजन के अंदर ये मेडिकेशन को Use किया जाता है। तो अब उसके Dose की हम बात करें तो Dose जो उसका रहता है 1 या 2 टैबलेट जो वो पेशेंट दिन में 3 या 4 बार ले सकता है। खाना खाने से पहले कि एटलीस्ट आपको खाना खाने के आधे घंटे या फिर 15 मिनट पहले ये मेडिकेशन जो है वो लेनी चाहिए। और दूसरा, आप सोते समय भी आप ये मेडिकेशन को जो वो ले सकते हैं। पर यहाँ पे ये मेडिकेशंस के रूल्स ये होते हैं कि प्रॉपर मेडिकल सुपरविजन में ही उसको Use करना होता है। अब उसकी Price देखें तो जब भी हमारा वीडियो बन रहा है कि जो हम सितंबर 2022 के अंदर ये जो देख रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हम उसकी Price देखें तो 167.39 रुपीज़ जो उसकी Price रहती है 20 टैबलेट्स की।
अब बात करते हैं ये मेडिकेशन की कुछ Side effects की या फिर जो एडवर्स ड्रग रिएक्शंस की। तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद कुछ लोगों को नोजिया फील होता है, जी घबराता है, कॉन्स्टिपेशन फील होता है, मेमोरी इम्पेयर होती है ऐसा फील होता है, डिजीनेस, विजन ब्लर होना या फिर ड्राइनेस फील होना माउथ के अंदर। पर जैसे जैसे ये मेडिकेशन आपको सूट होने लगती है तो ये जो Side effects है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। उसके अलावा दूसरे हम देखें तो स्लीपीनेस, आपको नींद आती है, यूरिनेशन डिफिकल्टी होती है स्टार्टिंग में, कोऑर्डिनेशन इश्यूज रहता है, डिप्रेशन जैसा, फिर हार्ट रेट कुछ पेशेंट्स के अंदर स्लो हो सकते हैं ये मेडिकेशन के कारण, और ब्रीथिंग भी स्लो हो सकती है। तो मेन आपको ये ध्यान रखना है कि जब ये दो साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा सीवियर होने लगे या फिर अचानक से ये साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होने लगे तो तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को इन्फॉर्म करना चाहिए और ये मेडिकेशन लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए और प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न में ही आपको ये यूज़ करनी चाहिए। फिर इसीलिए देखो कि ये टैबलेट का जब आप लेबल देखोगे तो वहाँ पे आपको शेड्यूल H1 की जो ड्रग वार्निंग देखने को मिलेगी। तो उसका मतलब ये होता है कि जब भी आप ये मेडिकेशन यूज़ करते हैं तो प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न में एज वेल एज जो प्रिस्क्रिप्शन होता है उसके साथ ही यूज़ करनी है। अगर आप सेल्फ मेडिकेशन करते हैं ये मेडिकेशन का कि बिना किसी मेडिकल प्रैक्टिशनर, डॉक्टर या फिर हेल्थ केयर प्रोफेशनल के कंसल्टेशन के बिना समझे कि आप ये इसको यूज़ करते हैं तो उसके कारण लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम्स भी आपको हो सकते हैं। तो प्रॉपर सेफली आपको यूज़ करना है, एक बार अच्छे से अपना डायग्नोसिस करवाने के बाद और आपके जो मेडिकल एडवाइज़र है उनकी अच्छे से सलाह लेने के बाद ही उसको यूज़ करनी है। फिर ये बात यह ध्यान रखना है कि ये जो मेडिकेशन है वो बच्चों से खासकर दूर रखनी है या फिर ऐसी जगह पे रखनी है कि कोई उसका मिसयूज़ ना करे, because ये मेडिकेशन के मिसयूज़ से क्या हो सकता है, किसी को एडिक्शन हो सकता है, ओवरडोज से भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं या फिर इसके कारण लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन भी प्रोड्यूस हो सकती है। तो ये खास आपको ध्यान रखना है। फिर दूसरी बात उसके कुछ वार्निंग्स है कि कैसे पेशेंट्स को ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी है। कि मान लो आपको ये दवाई लेने के बाद एलर्जिक रिएक्शंस होती है या फिर उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं उसकी आपको एलर्जी है तो ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी चाहिए। फिर ग्लूकोमा के जो पेशेंट है, किसी का प्रोस्टेट ग्लैंड में सूजन आ गई है या फिर उसकी साइज़ बढ़ी है तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी है। फिर ब्लेडर के अंदर जो है वो ब्लॉकेज वगैरह है कि ब्लेडर अच्छे से काम नहीं कर रहा, फिर यूरिनरी इश्यूज वगैरह है आपको, या फिर किसी की एज जो है वो 18 ईयर्स या फिर उससे कम एज है तो उन लोगों को भी ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करें। तो ये खास वार्निंग्स है ये सब मेडिकल कंडीशंस के अंदर। उसके अलावा कुछ दूसरे वार्निंग्स ये है कि अगर आप प्रेग्नेंट है, कि कोई फीमेल जिसको यूज़ कर रही है वो प्रेग्नेंट है या फिर प्रेगनेंसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है या फिर आप प्रेगनेंसी का प्लान कर रहे हैं तो ऐसे कंडीशन में भी ये मेडिकेशन को जो है वो यूज़ नहीं करनी है।
तो ऐसे ही समझे कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप पर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप करें डायरेक्टली या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.